आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, आप देख रहे हैं prime TV, मैं हूं मनीष भदौरिया। शुरुआत करते हैं उत्तर प्रदेश की खबरों से। मुख्यमंत्री योगीआदित्यनाथ आज प्रयागराज में आगमन हुआ। वहां वो बीजेपी के सांसद दिवंगत पिता की तेरहवीं कार्यक्रम में शामिल होने पहुंचे थे। इस दौरान उन्होंने दिवंगत आत्मा के चित्र पर पुष्प अर्पित कर श्रद्धांजलि दी और परिवार को सांत्वना देकर लखनऊ के लिए प्रस्थान कर गए। बीजेपी सांसद ने मुख्यमंत्री का आभार जताया।
निश्चित रूप से एक परिवार के सदस्य के रूप में जिस प्रकार से आके परिवार के लोगों का ढांढस भी बंधाया और मेरे पूज्य पिता श्री को जो है उन्होंने श्रद्धा का सुमन भी अर्पित किया। इस प्रकार से महाराज जी ने जो आशीर्वाद भी दिया, ढांढस भी बंधाया, तो उनके आने से निश्चित रूप से परिवार में ढांढस भी बंधा है। और इस दुख घड़ी में जिस तरह महाराज जी समय दिया है, हम लोग पूरा परिवार उनको धन्यवाद भी करते हैं, उनका ऋणी भी है।
लखनऊ में आमतौर पर नगर निगम का जिक्र हमारे घरेलू और मूलभूत परेशानियों को निपटाने और उनसे निपटने के लिए गिना जाता है, लेकिन क्या हो जब इतनी सुरक्षित पार्किंग जहां हर कोने में सीसीटीवी कैमरे की तीसरी आंख लगी है और सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम हो, आखिर डर किस बात का? जब सैया भय कोतवाल तो डर काहे का हुई। ऐसे ही एक वीडियो लखनऊ के नगर निगम मुख्यालय के सामने विशाल पार्किंग के बेसमेंट का सामने आया है, जहां खुले तौर पर गाजे बाजे के साथ साहब की तरह बैठकर पार्टी की जा रही है और बॉलीवुड के गानों पर थिरकना जारी है। बताया जा रहा है कि ये वीडियो कुछ दिन पहले का है, लेकिन जनाब सवाल तो तब भी उठता है कि आखिर आम पब्लिक के लिए बनी इस पार्किंग को वहां के कर्मी किस तरह से अपनी अय्याशी का अड्डा बना लेते हैं। चाहे नगर आयुक्त कोई भी जवाब, इनको क्या फर्क पड़ता है, आखिर बना ही दिया पार्किंग को डीजे का मंच। देखिए हमारी खास रिपोर्ट। भाजपा के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष और जल शक्ति मंत्री स्वतंत्र देव सिंह सुल्तानपुर पहुंचे, जहां जल शक्ति मंत्री 8:30 बजे पहुंच चुके होंगे। पीडब्ल्यूडी गेस्ट हाउस पहुंचेंगे, जिसके बाद खुर्शीद क्लब मैदान में मोहम्मद मोबीन अहमद खां वारसी के आयोजित हिंदू मुस्लिम एकता कौमी कार्यक्रम में सम्मानित होंगे, जहां कार्यक्रम को संबोधित करने के बाद जल शक्ति मंत्री लखनऊ के लिए प्रस्थान करेंगे।
हरदोई में जिलाधिकारी MP Singh के आदेश जारी किए हैं, जिसमें जिले के समस्त अधिकारियों को आदेश दिया गया है कि सरकारी भूमि पर किए गए अतिक्रमण को जल्दी खाली किया जाए। साथ ही अगर किसी प्रकार का अतिक्रमण पाया जाता है तो संबंधित अधिकारी पर भी कार्रवाई की जाएगी।
अगर किसी सरकारी विभाग की किसी भी ज़मीन पर किसी और ने अवैध कब्जा कर रखा है तो ये सीरियस इशू है। मैंने सभी संबंधित विभागों से कहा है, अभी आज UPSIDC की एक शिकायत आई भी थी मेरे पास, मैंने संबंधित विभाग के अधिकारियों को बुला के बताया भी है और साथ साथ समस्त अधिकारियों और विभागों को मैंने सचेत किया है कि वो कृपया अपनी ज़मीनों को देख लें और यदि किसी भी विभाग की किसी भी सरकारी ज़मीन पर कोई अवैध कब्जे हैं तो उसको अवैध कब्जे हटवाने के लिए नियमानुसार कार्रवाई सुनिश्चित करें। यदि विभाग कार्रवाई नहीं करता तो निश्चित रूप से उत्तरदायी अधिकारियों के विरुद्ध भी कार्रवाई हमारे स्तर से की जा सकती है।
हमीरपुर में सरकारी नौकरी दिलाने के नाम पर 15 करोड़ रुपए से अधिक की ठगी करने वाले संगठित अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राज्यीय गिरोह का पुलिस ने खुलासा किया है। खुलासा करते हुए गिरोह के 3 सदस्यों को पुलिस ने गिरफ्तार किया, जबकि अन्य सदस्यों की पुलिस तलाश कर रही है। इसके पास से 80,000 नकदी सहित एक गाड़ी, लैपटॉप, मोबाइल सहित अन्य सामान बरामद किया गया है। एसपी ने गिरोह के सदस्यों को गिरफ्तार करने वाली टीम को 10,000 रुपए इनाम देने की घोषणा भी की है।
जनपद हमीरपुर पुलिस द्वारा विगत पिछले कुछ दिनों से एक प्रकरण की जांच की जा रही थी, जिसमें वादी द्वारा मुकदमा संख्या 356/22 थाना मौदा में दर्ज कराया गया था। वादी के साथ 3 लाख रुपए का साइबर फ्रॉड हुआ था। उक्त जांच के क्रम में जनपदीय साइबर सेल ने और थाना पुलिस ने मिलकर जांच की, तो इस जांच में ये चीज़ प्रकाश में आई कि एक अभियुक्त इंतज़ार खान, उसके द्वारा इन व्यक्तियों से फ्रॉड किया गया। साथ ही उससे पूछताछ में ये प्रकाश में आया कि उसने एक संगठित गिरोह बनाकर, जिसमें उसके अलावा अन्य 5 लोग भी शामिल थे।
उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा विभागीय योजनाओं का प्रचार प्रसार के लिए चिन्हांकन शिविर का आयोजन हुआ। इसी क्रम में कृत्रिम सहायक उपकरण वितरण कार्यक्रम में मुख्य अतिथि के रूप में पहुंचे राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार दिनेश प्रताप सिंह, जिनका स्वागत जिलाधिकारी माला श्रीवास्तव ने पुष्प गुच्छ भेंट करके किया। कार्यक्रम में पहुंचे राज्य स्वतंत्र प्रभार मंत्री ने दिव्य प्रज्वलित कर कार्यक्रम की शुरुआत की। कार्यक्रम में जिलाधिकारी माला श्रीवास्तव सहित जिले के सभी बड़े अधिकारी रहे मौजूद।
डायरेक्टर हूँ शुभाशीष संस्थान रायबरेली। शुभाशीष संस्थान पिछले 20 वर्षों से रायबरेली में दिव्यांगजनों के हितार्थ कार्य कर रहा है और वर्तमान में राष्ट्रीय न्यास की स्टेट नोडल एजेंसी सेंटर है उत्तर प्रदेश में, जो राष्ट्रीय न्यास भारत सरकार को उत्तर प्रदेश में रिप्रेजेंट करते हैं। हमारे यहाँ से यहाँ पे सेरेब्रल पाल्सी से ग्रसित दिव्यांगजन जिनको यहाँ पे जिला प्रशासन ने व्हील चेयर वितरित करी है और हियरिंग इम्पेयर्ड यानी मूक बधिर बच्चे हैं जिनको हियरिंग एड वितरण किया गया है जिला प्रशासन के द्वारा।
आप सबको ही जानता है कि कांग्रेस का अध्यक्ष कैसे बनेगा, जैसे बनना होगा बन जाएगा, लेकिन कांग्रेस का अध्यक्ष चाहे जो हो जाए, आज की तारीख में कांग्रेस की नैया को आगे बढ़ाने वाला कोई अध्यक्ष हो नहीं पाएगा। देश के यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के सामने और उत्तर प्रदेश में यशस्वी मुख्यमंत्री योगीआदित्यनाथ जी के सामने कोई टिकने वाला नहीं है, चाहे जिस तरह का अध्यक्ष बनाया जाए।
सुल्तानपुर में प्रधानमंत्री के जन्मदिन से मनाए जा रहे सेवा पखवाड़ा में भाजपा के 170 दिव्यांगों को सहायक उपकरण वितरण कर प्रधानमंत्री के दीर्घायु की कामना की गई, जिसके दौरान सभागार में दिव्यांग एवं सशक्तिकरण विभाग के कार्यक्रम का आयोजन किया गया, जहां कार्यक्रम को संबोधित करते हुए मुख्य अतिथि और भाजपा प्रदेश मंत्री शंकर गिरी ने कहा कि दिव्यांगजन दिव्य और ईश्वरीय शक्ति से संपन्न होते हैं। साथ ही आह्वान किया कि हम सबको दिव्यांगों के सहयोग हेतु शपथ लेना चाहिए।
आदरणीय प्रधानमंत्री मोदी जी के जन्मोत्सव पर 17 तारीख से लेकर 2 अक्टूबर तक भारतीय जनता पार्टी के जनप्रतिनिधियों, मंडल अध्यक्षों, अन्य सम्मानित कार्यकर्ताओं के द्वारा सेवा पखवाड़ा के अंतर्गत उनका जन्मदिवस मनाया जा रहा है। पिछले दिनों युवा नेतृत्व के बीच में खून देने का काम भारतीय जनता पार्टी के सम्मानित साथियों ने किया।
अलीगढ़ में डीआईजी ने कोतवाली इगलास का औचक निरीक्षण किया। इस दौरान डीआईजी ने थाने के रखरखाव और रजिस्टर को भी चेक करते हुए अधीनस्थों को जरूरी दिशा निर्देश भी दिए। वहीं दूसरी ओर थाने में डीआईजी की सूचना के बाद हड़कंप मच गया।
थाना दिवस का आयोजन किया गया था, समाधान दिवस का। इसके अंतर्गत यहाँ पर विभिन्न विभाग के अधिकारी आए हुए थे और जो लोग हैं पब्लिक में उनकी समस्या का समाधान यहाँ के एसडीएम कर रहे थे। और यहाँ थाने की ओवरऑल व्यवस्था यहाँ अच्छी है। जिन जगहों पर कुछ कमियाँ पाई गई हैं उनको एसएचओ को बताया गया है। और जैसा कि माननीय मुख्यमंत्री जी का कहना है कि आम जनता की शिकायत को थाना सर्वोच्च प्राथमिकता पर सुने, तो इनको अवगत कराया गया है कि आम लोगों की जो भी समस्या हो उसको जितना त्वरित समाधान हम लोग कर सकते हैं वो समाधान करें।
बिजनौर में गंगा के जलस्तर बढ़ने से लोगों के लिए परेशानी खड़ी हो गई है। उधर रावली ब्रह्मपुरी के पास बने मालन नदी के रपटे के ऊपर भी 3 फुट पानी चल रहा है। लोगों को अपने गांव जाने के लिए जान जोखिम में डालकर रपटे से ही गुजरना पड़ रहा है। गौरतलब है कि मलन नदी के रपटे पर जलस्तर बढ़ने से लोगों को बहुत परेशानी झेलनी पड़ रही है। मलन नदी का पानी आगे जाकर गंगा में मिल जाता है। दोनों गांवों के बीच बना यह रपटा दर्जन भर गांवों को जोड़ता है। वहीं इन गांवों के छात्र छात्राएं जान जोखिम में डालकर इसी रपटे पर आना जाना करते हैं। बुलंदशहर के शिकारपुर में लगभग 3 दिन पहले बीमार हुए फौजी को मेरठ के इलाज के दौरान मौत हो गई। लगभग 3 दिन पहले ही अपने गांव छुट्टी लेकर आया था फौजी। लेह लद्दाख में तैनात था। मृतक फौजी को मौत का समाचार सुनकर परिजनों और ग्रामीणों में शोक की लहर छा गई है। आपको बता दें कि 22 साल पहले आर्मी में भर्ती हुआ था मृतक फौजी। फौजी के अंतिम शव यात्रा में हजारों की तादाद में शामिल हुए क्षेत्र के लोग। चंदौली के मुजफ्फरपुर स्थित कंपोजिट विद्यालय पर शनिवार को उत्तर प्रदेशी प्राथमिक शिक्षक संघ की ओर से सम्मेलन और संगठन के पुनर्गठन कार्यक्रम आयोजित किया गया था, जिसमें चकिया इकाई के अध्यक्ष के लिए वीरेंद्र मोहन सिंह को अध्यक्ष चुना गया। इसके बाद नवनिर्मित पदाधिकारियों को गोपनीयता की शपथ दिलाई गई। साथ ही सभी को बगैर किसी पक्षपात के संगठन के प्रति निष्पक्षता से कार्य करने का सुझाव दिया गया। नवनिर्वाचित अध्यक्ष वीरेंद्र मोहन सिंह ने कहा कि शिक्षकों के द्वारा पुरानी पेंशन बहाली की मांग काफी अरसे से की जा रही है।
हमारे यहाँ हर 3 साल पे निर्वाचन की एक प्रक्रिया होती है, जिससे संगठन में ऊर्जा बनी रहे और अध्यापकों का विश्वास बना रहे। इसी क्रम में आज ब्लॉक इकाई चकिया का पुनर्गठन का कार्यक्रम रखा गया है प्राथमिक विद्यालय मुजफ्फरपुर में। यहाँ हम सैकड़ों अध्यापकों के बीच में उपस्थित हैं और इस अवसर पे हमारे ज़िले के उपाध्यक्ष भाई विनोद जी, उपाध्यक्ष हमारे न्याज अहमद जी, कोषाध्यक्ष राजेश पांडे जी और तमाम ब्लॉक के अध्यक्ष मंत्रीगण हमारे साथ उपस्थित हैं और उनकी उपस्थिति में आज विकास क्षेत्र चकिया में पुनर्गठन संपन्न किया गया।
प्राथमिक शिक्षक संघ अखिल भारतीय का चकिया ब्लॉक का पुनर्गठन हुआ, जिसमें पहले बार आज के 3 साल से लेकर 5 साल पहले जो चुनाव हुआ था उसमें वीरेंद्र मोहन सिंह भारी मतों से विजय प्राप्त की थी। आज दोबारा जब इसका गठन हुआ तो यह निर्विरोध यहाँ के ब्लॉक अध्यक्ष चुने गए।
शिक्षक गोष्ठी का कार्यक्रम था जहां कमेटी की गठन हुआ है और यहाँ हमें पदाधिकारी जो है चुने गए हैं।
आज जो हमारे चकिया ब्लॉक के अध्यापक अध्यापिका बहनों ने जो हमको दोबारा दायित्व दिया है, मैं इस दायित्व के लिए कुछ भी करने के लिए तैयार हूँ, कभी पीछे नहीं रहूँगा, न रहा हूँ। और जो दोबारा हमको जो अपार जो सहयोग मिला है, जन समर्थन मिला है, हम इसके लिए चाहे जहाँ भी हो, ब्लॉक स्तर पे हो, जिला स्तर पे हो, प्रदेश स्तर पे हो, मैं इनकी समस्याओं को लेकर लड़ता रहूँगा और संघर्ष करता रहूँगा।
गाजियाबाद के इंदिरापुरम की आम्रपाली विलेज सोसाइटी में स्ट्रीट डॉग ने एक बच्चे पर हमला कर दिया। बता दें कि बच्चा सोसाइटी के अंदर एक शॉप से सामान लेकर जा रहा था, तभी सोसाइटी की लिफ्ट से बाहर निकलकर बच्चा थोड़ी ही आगे बढ़ा था, तभी पीछे एक स्ट्रीट डॉग ने बच्चे के पैर में काट लिया। वहीं स्ट्रीट डॉग के इस तरह के अचानक हमले से बच्चा चिल्लाने लगा। ये घटना सिक्योरिटी में लगे सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई।
मैं सामान लेने गया था तो उस टाइम मैं अपने साथ ना छाता लेके गया था, तो मैं छाते को ऐसे नीचे देख के जा रहा था, तो मेरे को दिखा कि मेरे बगल में एक कुत्ता है, तो मैंने उसे इग्नोर कर दिया। मैं आगे जा रहा था तो वो चुपके से ऐसे काटा मेरे पैर में। मेरे को जैसे ही पता चला मैं चिल्ला के आगे भागता गया। आगे एक लेडी थी जो कि जा रही थी, वो खुद डर गई, उन्होंने कुछ हेल्प नहीं की, तो पीछे से एक गाड़ी आई और उसमें से एक अंकल बाहर निकले, तो वो उन्होंने हेल्प की और पीछे से गार्ड भी आ गए।
आज दरअसल सुबह 11:15 बजे की बात है। मेरा बेटा सोसाइटी के अंदर ही दुकान पे गया था कुछ सामान लेने के लिए। वो जैसे ही सोसाइटी से टावर से बाहर निकला था, एक दूसरी टावर के बाहर एक डॉग बैठा हुआ था। जैसे ही उसने उसको क्रॉस करा, क्रॉस करते ही उस डॉग ने उसको काट लिया। और ये एक इवेंट है जो कई बार यहाँ पे हो चुका है।
इसकी शिकायत आपने किसी RWA से, पुलिस से कहीं शिकायत किया?
नहीं, असल में मैं यहाँ पे मेरे को मूव हुए अभी 1 साल ही हुआ है, बट मुझे ये न्यूज़ इस सोसाइटी में पहले भी बहुत बार मिल चुकी है। बहुत सारे मेरे फ्रेंड सर्कल्स हैं, मेरे वाइफ के फ्रेंड सर्कल हैं, जिन्होंने इस बारे में बताया है कि यहाँ पे डॉग्स की एक बहुत बड़ी सिचुएशन है और अनफॉर्चुनेटली यहाँ पे कुछ ऐसे लोग भी हैं जो उस चीज़ को रोकते हैं अगर कोई इसके खिलाफ डिसीजन लेता है तो।
एक्चुअली मेरा बेटा आज 11:15 बजे के करीब दुकान में मैंने उसको कुछ सामान लेने के लिए भेजा था, तो वो नीचे जैसे ही उतरा तो सामने से एक पीछे से एक डॉग आया। उसने ना मेरा बेटा सीधा सीधा जा रहा था और उसने आके पीछे से अटैक कर दिया मेरे बेटे को। तो वो बहुत, हम लोग जब अपने अपने घर में थे, उसको इतना जोर से चिल्लाया कि मैं 9th floor में रहती हूँ और वहां तक मुझे आवाज़ आई है।
हाँ, आज सुबह एक घटना घटी। हम लोग इससे बहुत ही परेशान हैं। हमारे सोसाइटी में अप्रॉक्स 25 के आसपास स्ट्रीट डॉग हैं। पिछले कई सालों से हम लोग प्रयासरत हैं इस समस्या के समाधान के लिए, पर कोई सोल्यूशन नहीं निकल पाता है। कितनी बार हमने डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन से, नगर निगम से, गवर्नमेंट से, मीडिया के माध्यम भी गुहार लगाई है कि मदद, लेकिन।
गाजियाबाद के थाना कवि नगर में एक चोरी का मुकदमा लिखा गया था, जिसमें इरफान उर्फ उजाले को गिरफ्तार कर लिया गया था, जिसमें अंतर्राज्यीय चोर चोरी करके गरीब लड़कियों की शादी कराया करता था। आपने तो किक मूवी के सलमान खान को आपने देखा ही होगा, जो भ्रष्टाचार व मंत्रियों को लूट कर गरीब बच्चों के इलाज में पैसा खर्च करता था। ऐसा ही एक अपराधी इरफान उर्फ उजाले को कविनगर थाने में गिरफ्तार किया गया। पूछताछ में अभियुक्त ने बताया कि इसकी पत्नी बिहार के एक जिले में नगर पंचायत अध्यक्ष है। वहीं यह एक तरफ अलग अलग राज्य में चोरी के लगभग 26 मुकदमे इरफान उर्फ उजाले पर दर्ज है। साथ ही इरफान उर्फ उजाले को रॉबिनहुड भी कहा जाता है।
हम जो भी चोरी करते थे सब गरीबों में ही चले जाता है। गरीब लड़कियों की शादी ब्याह करवाते हैं। कई जगह रोड बनवाया मैंने, लाइट जितनी भी सोलर लाइट सब लगी सब मैंने बनवाया, पानी का हैंड पाइप कल करवाया, हेल्थ कैंप, यही सब काम है।
अच्छा, लोग किस तरीके से तुम्हें मानते हैं?
यही मानते हैं कि मैं लोगों की मदद किया, मेरा कोई वहाँ का कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड नहीं है, मैंने कभी कोई गलत काम किया नहीं बचपन से आज तक,
तो कितनी लड़कियों की शादी अब तक तुम करा चुके हो?
गिनती कुछ भी नहीं है। मैंने सारा चीज़ जो भी शादी का मेंटेनेंस होता है सब करते हैं।
क्या क्या देते थे शादियों में?
देखिए, गत वर्ष थाना कविनगर में एक चोरी का मुकदमा लिखा गया था, जिसमें कि इरफान उजाले नाम के चोर अरेस्ट हुए थे। उसके बाद ये बेल पे वापस आ गए थे, पर इस पर गैंगस्टर एक्ट लगाया गया था। इसमें गैंगस्टर के वांछित थे। इनको सफलतापूर्वक कल हमारी गाजियाबाद की पुलिस ने इनको गिरफ्तार खापरचुंगी से कर दिया है और इनको गैंगस्टर कोर्ट में पेश करके इनको रिमांड पे लिया जा रहा है।
शाहजहांपुर में 25 सितंबर से 7 अक्टूबर तक OCF Shri Ramlila मेला का प्रदर्शनी का आयोजन किया जाएगा। OCF की रामलीला खास इसलिए है क्योंकि इस रामलीला के मंचन पर अपने अभिनय से लोगों को मंत्रमुग्ध करने वाले कई कलाकार मुंबई तक पहुंचे हैं, जिसमें से बॉलीवुड के हास्य कलाकार राजपाल यादव भी शामिल हैं। इस OCF Ramlila के मंचन से राजपाल यादव ने अपने अभिनय कैरियर की शुरुआत की थी।
सुरक्षा के लिए हमने अभी सिविल पुलिस में एसपी साहब से और ट्रैफिक पुलिस में उनके एसपी साहब सबसे हमने मुलाकात की थी। LIU के लोग और मिलिट्री के लोग भी हमारे को इसमें सहयोग करेंगे, क्योंकि जब इतना बड़ा आयोजन है, पूरे शहर के लोग और आसपास के भी तहसील गांव के लोग आते हैं, तो ये किसी एक की मतलब कि जिम्मेवारी नहीं हो सकती, सभी लोगों की एक जिम्मेवारी है। और सिविल पुलिस जो है इसके अंदर हमारी बहुत सहयोग करेगी।
बहुत तैयार हो गया, स्पेशली CCTV और ड्रोन कैमरा, सिक्योरिटी इस बार और ज़्यादा होगा पहले बार से।
प्रदेश की लचर शिक्षा व्यवस्था और एक और तस्वीर सोशल मीडिया पे वायरल हो रही है। मामला अमेठी का है। स्कूल के समय में स्कूल के बाहर कुर्सी पर बैठी अध्यापिका की खराटे भरने के मामले में वीडियो सामने आया है। वीडियो बनाने वाला युवक का कहना है कि मैडम हर रोज का यही कार्य है, कोई नया नहीं, इसलिए देश आगे बढ़ाने के बजाय पीछे चला जा रहा है। ये वीडियो तिलोई तहसील क्षेत्र के बहादुरपुर ब्लॉक के अंतर्गत आता है। कंपोजिट विद्यालय मोहाना का है।
10 बजे सर आए थे काम करने। यहाँ पे क्या हुआ, हम लोग सरिया सीधी करने गए, सीधी भी करी आए 3-4 बंडल, लगभग 15-20 मिनट हुआ सीधी करने में।
हम्म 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 हम्म।
फिर भी ऊपर आए तो फिर भी मैडम जी सो रहे थे। हमने बोला लाओ देखते हैं, वीडियो बनाते हैं, ऐसी मनमौजी कर रहे हैं यहाँ पे।
अच्छा।
अच्छा लड़कों को पढ़ा रहे हैं कि लड़कों को यहाँ बैठा के मास्टर उधर घूम रहे हैं और यानी कि मास्टराइन सो रही हैं, तो बना के वीडियो डाल दिया सर।
हम्म।
फरीदाबाद में बाइक चला रहे हिस्ट्री सीटर को उसी के पीछे बाइक पर बैठे युवक ने सिर में गोली मारकर मौत के घाट उतार दिया। बता दें कि मृतक हिस्ट्री सीटर पर संगीन धाराओं के तहत 28 मुकदमे दर्ज हैं। मामला फरीदाबाद के प्रथला इलाके का है। फिलहाल पुलिस आरोपी युवक की सीसीटीवी फुटेज खंगाल कर आरोपी की पहचान करने में जुटी है।
तो संदीप जो है उर्फ गोविंदा, ये अपनी बाइक से आ रहा था और इसके पीछे एक नौजवान लड़का बैठा हुआ था। तो अभी उसकी आइडेंटिफिकेशन तो हो ही नहीं है। तो जो पीछे बैठा हुआ था आदमी, उसने इसके पीछे से सिर में गोली मार करके इसकी हत्या कर दी है। जो फुटेज वगैरह खंगाली जा रही हैं, जिसमें उसका हुलिया वगैरह तो आ रहा है, लेकिन अभी नाम उसका आइडेंटिफिकेशन नहीं हो पा रहा है। बाकी जो है इसमें इन्वेस्टिगेशन जारी है, पोस्टमार्टम बीकेएच में कराया जा रहा है।
2 दिन पहले कानपुर के आउटर बिल्लौर थाना क्षेत्र के रसूलपुर गांव प्रताप उर्फ गुड्डू ने अपने चाचा सुनील सिंह के सर पर गोली मार दी थी। इस घटना को अंजाम देने के बाद आरोपी युवक मौके से फरार हो गया था। तो वहीं इस घटना में बुरी तरह से घायल सुनील सिंह अभी भी अस्पताल में जिंदगी और मौत के बीच जूझ रहा है। इस समय घटना को गंभीरता से लेते हुए पुलिस ने 2 दिन के अंदर ही आरोपी युवक को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है।
देखिए, दिनांक 22 सितंबर को एक घटना बिल्हौर में थाना रसूलपुर गांव में हुई थी। सुनील सिंह नाम के व्यक्ति को उसी के भतीजे ने, पारिवारिक भतीजे ने गोली मार दिया था। सुबह सुबह 6:45 बजे की घटना है। पुलिस ने इसमें तत्काल जैसे सूचना मिली, तत्काल ही मौके पे जा कर के इंजर्ड को सीएससी लाई, सीएससी से उसको रिफर कर दिया गया। उसको हैलट अस्पताल में भर्ती कराया, जहां आज वो इलाजरत है और जल्दी ही वो ठीक हो जाएगा।
कुशीनगर के Awadh sugar and energy limited की न्यू इंडिया शुगर मिल्स ग्राम खेदनी के शहद कलीन कृष्ण गोष्ठी का आयोजन किया गया। साथ ही किसानों को तकनीकी युक्त खेती की जानकारी भी दी गई। वहीं मिल के अधिशासी अध्यक्ष करण सिंह ने शरद का कालीन में गन्ना बुआई पर जोर देते हुए कहा कि किसान गन्ने की खेती सतर्कता के साथ करें।
जैसा कि बख्शीराम यादव जी आए थे मिल के द्वारा, उन्होंने 0238 को बचाने के लिए सजेशन दिया है किसानों को। अच्छा, 0238 को बचाना है और 0118 को लाना है। 0238 को बचाने के लिए उन्होंने कहा कि खेतों में ब्लीचिंग पाउडर डालनी है, हेक्सा स्टाफ का स्प्रे करना है और 0238 को बचाने का और एक उपाय है, उसके थ्रू 2,4-D और उसका जो है घोल बना करके मेट्राबिजिन और उसको स्प्रे करना है ताकि उसके में जो खर पतवार है पहले ही दब जाए। और उन्होंने कई तकनीक बताया है।
महाराजगंज में निचलौल ब्लॉक के ग्राम रामनगर टोला PRED के लोगों ने सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल की है, जिसमें रोड नहीं तो वोट नहीं नारा लगाया जा रहा है। ये मामला उस गांव के विधानसभा का है जहां लगातार दूसरी बार भाजपा के विधायक बने हैं। ये हाल उस जिले का है जिस जिले में केंद्र सरकार ने सांसद और केंद्रीय वित्त राज्य मंत्री पंकज चौधरी का निवास है। राजधानी के बाजारों में धड़ल्ले से प्लास्टिक का इस्तेमाल किया जा रहा है। किराने की दुकान को लेकर बाजार में सब्जी मंडी तक ग्राहकों को प्रतिबंधित प्लास्टिक का सामान दिया जा रहा है। लखनऊ के जोन 2 में नगर आयुक्त के निर्देश पर नगर निगम द्वारा प्रतिबंधित प्लास्टिक बेचने वालों के खिलाफ अभियान चलाया गया। इस अभियान में नगर निगम ने लखनऊ के यहियागंज स्थित सिटी स्टेशन के पास न्यू बहराइच रोड कैरियर थोक विक्रेता के यहाँ छापेमारी कर 10 क्विंटल पॉलीथीन बरामद किया। साथ ही दुकानदार पर जुर्माना भी लगाया। सीतापुर के कोतवाली क्षेत्र सिधौली में विश्व हिंदू परिषद का गुस्सा सातवें आसमान पर दिखा। बता दें कि विश्व हिंदू परिषद के पदाधिकारी राम मनोहर शुक्ला ने हिंदू देवी देवताओं और देश में प्रधानमंत्री के विरुद्ध अभद्र भाषा का प्रयोग किया, जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया।
सोशल मीडिया पे एक इमरान मंसूरी नाम का जो लड़का है, उसने जो है एक सोशल मीडिया पर हनुमान जी को टोपी पहना करके फ़ोटो उसका वीडियो बनाया और उसमें कहा गया कि जो है देखो हनुमान चालीसा पढ़ने वालों लोगों देख लो, हनुमान जी स्वयं जो है नमाज़ पढ़ रहे हैं। उसके बाद देश के जो हमारे प्रधानमंत्री जी हैं आदरणीय नरेंद्र मोदी जी, उनको खूब गंदी गंदी गालियाँ और अभद्र भाषा का काफ़ी प्रयोग किया उसमें, और वो वीडियो सोशल मीडिया पे उन्होंने डाला, जिसको हम लोगों ने देखा। देखने के बाद हम सभी विश्व हिंदू परिषद के कार्यकर्ताओं में काफ़ी रोष व्याप्त है और यहाँ तक कि जो हनुमान जी को भी अपमानित करने का जिन्होंने काम किया है, उसके लिए हम सभी ने अपने थाना कोतवाली सिधौली में लिखित प्रार्थना पत्र दे करके कार्रवाई की मांग करते हैं।
फिलहाल उत्तर प्रदेश की खबरों में बस इतना ही। देश प्रदेश की खबरों के लिए देखते रहिए prime TV. नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।